Latest video देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल बटन को दबाएं।
Hello friend, welcome to my channel. आज की वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ कि पुरानी छन्नियों को आप नए जैसा कैसे बना सकते हैं। जब भी हम मार्केट से छन्नी लेके आते हैं तो वो एकदम नई रहती है, पर जब ज़्यादातर हम यूज करने लगते हैं तो काफ़ी पुरानी होती है। इस तरह से आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी गंदगी है, क्योंकि इसकी जाली बंद होने लगी है। आप देख रहे हो कि एकदम दिख नहीं रहा है आप। तो मैंने यहाँ पे ये प्लास्टिक छन्नी भी आप देख सकते हो कि प्लास्टिक छन्नी भी इस तरह गंदी होने लगती है और धीरे धीरे इसकी जाली एकदम भरने लगती है और बंद सी होने लगती है और देखने में बहुत गंदा लगता है। तो हम इसको किस तरीके से साफ करें, और इसको साफ करने के लिए मैं आपसे दो तरीके बताऊंगी जिससे अच्छे से क्लीन हो और अच्छे से साफ हो। इसमें आप देख रहे होंगे हमने 3 छन्नी लेके रखी हुई है। दो तरीके मैं आपके संग शेयर करूंगी आज यहाँ पे, और बहुत आसान तरीका है और बहुत इजी तरीका है जिससे हम पुरानी छन्नी को नए जैसा बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अच्छी तरह से समझने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखें। तो मैंने यहाँ एक बाउल ले लिया है और उसमें डालेंगे बेकिंग सोडा, जो हम लोग खाने में यूज करते हैं। तो इसमें 2 चम्मच के लगभग डाल देते हैं हम, और थोड़ा सा पानी। इसका गाढ़ा पेस्ट बनाएंगे। बेकिंग सोडा सबके घरों में ही होता है और ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है। एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे ले लिया है एक बर्तन और ये जो पेस्ट बनाया है गाढ़ा सा, इसमें हम लगा देंगे इस तरह से। तो फ्रेंड आप देख रहे होंगे मैंने अच्छे तरीके से पूरे में अच्छा सा पेस्ट लगा दिया है और ऐसे ही हम इस प्लास्टिक वाले छन्नी में भी लगा लेंगे। इस तरह पेस्ट लगा के मैंने एक बर्तन में ऐसे रख दिया है। और यहाँ पे लिया है वाइट विनेगर और इसको इस तरह इसमें डाल देंगे।
आप देख रहे होंगे ये बहुत झाग सा फेंकने लगा है। और इसको हम 1 घंटे के लिए ऐसे ही रख देंगे, जिसमें से इसमें सारी जो गंदगी है अच्छे से फूल जाए। फिर हम इसको धुल के साफ कर लेंगे। तो हम इसको 1 घंटे के लिए रख देते हैं। अगर ज्यादा गंदी है छन्नी तो आप रात भर भी रख सकते हो, उसे अच्छे से जो उसमें गंदगी है अच्छे से साफ हो जाएगी, आप फिर सुबह धो सकते हो। तो फ्रेंड, ये तीसरी छन्नी है। इसका हम दूसरा तरीका बताते हैं कि हम इसको कैसे साफ करेंगे। आप देख रहे होंगे ये भी बहुत ज्यादा गंदी है, अंदर भी और बाहर भी। तो आप देख रहे होंगे इसमें धुआं सा निकल रहा है क्योंकि इसमें इसकी सारी गंदगी जल रही है। इसको ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके गर्म कर लेंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है। अगर आपके पास बेकिंग सोडा और विनेगर नहीं है तो आप इस तरह से भी छन्नी को साफ कर सकते हैं। बहुत इजी, बहुत ही आसान। आपको वीडियो में दिख रहा होगा कि किस तरह से इसमें से धुआं निकल रहा है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टिप्स देखने के लिए आप मैं वीडियो में लिंक डाल दूंगी, तो आप देख सकते हैं। तो ये अच्छे से जल गया है, काफी धुआं निकल गया है क्योंकि ये काफी गंदी थी। इसको इस तरह भी देखेंगे, इस तरह ही पलट पलट के सेक लेंगे क्योंकि ये काफी गंदी थी। तो इसमें से थोड़ा ज्यादा इसको अच्छे से जहां जहां गंदा है उधर उधर ज्यादा सेकेंगे इसको। तो फ्रेंड, इसको मैंने अच्छे से सेक लिया है। अब इसको 5 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे, जिससे ये अच्छे से ठंडा हो जाए, तब हम इसको साफ करेंगे। तो फ्रेंड, ये छन्नी ठंडी हो गई है। तो हमने यहाँ पे एक चाकू लिया है। पहले यहाँ पे जो गंदगी है सब ऐसे ऐसे करके निकालेंगे क्योंकि ये सूखा हुआ है। अब यहाँ पे एक पुराना ब्रश लिया है, पहले ऐसे ही करके थोड़ा सा हम झाड़ लेते हैं इसको। तो देखिए फ्रेंड, कितनी गंदगी है। और मैं इसको विम बार से अच्छे से स्कॉच ब्राइट लगा के धुल के दिखाती हूँ मैं आपको। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इसको अच्छे से साफ कर लिया है विम बार लगा के स्कॉच ब्राइट से, और एकदम नई जैसी हो गई है। इसकी जाली एकदम साफ हो गई है। जहाँ जाली इतनी गंदी थी, मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे हाथ भी झलक रहा है, पहले कुछ नहीं दिखता था, अब काफ़ी हद तक दिख रहा है। तो आप भी इस तरह से छन्नी साफ कर सकते हैं। अब हम दूसरा तरीका देखते हैं। तो फ्रेंड इसको देख लेते हैं, 1 घंटे के लिए मैंने रख दिया था, तो देख लेते हैं काफ़ी हद तक ये भी साफ हो गया है, अभी पूरी तरीके से नहीं निकला है। और इधर प्लास्टिक वाले को देखते हैं, तो प्लास्टिक वाला भी काफ़ी हद तक साफ हो गया है। थोड़ा सा ये बगल बगल जो है थोड़ी गंदगी वो रह गई है, उसको हम स्कॉच ब्राइट से घिस के निकाल देंगे। और ये भी तो थोड़ा सा और रगड़ लेते हैं इसी में एक ब्रश से। 1 घंटे के लिए मैंने इसको रखा था। छन्नी अगर ज़्यादा गंदी है तो आप 2 से 3 घंटे या पूरी रात के लिए आप छोड़ सकते हैं इसे। पूरी गंदगी अच्छे से फूल जाएगी और आप उसको स्कॉच ब्राइट से साबुन लगा के धुल के अच्छे से साफ कर लें। देख रहे हैं ये काला काला सब छोड़ रहा है, ये देखिए, देखिए इसमें रखने से गंदगी अच्छे से फूल जाती है। पानी देखिए कितना गंदा है। तो फ्रेंड दोनों छन्नियों को अच्छे से धुल के मैं आपको फिर दिखाती हूँ। तो फ्रेंड मैंने इसे अच्छे से धुल लिया है स्कॉच ब्राइट बीम लगा के, और आप देख सकते हो ये विनेगर वाला और बेकिंग सोडा वाला जो हमने डिप करके रखा था वो भी अच्छे से साफ हो गया है। इसकी जाली देखिए काफ़ी साफ दिख रही है और बहुत चमक उठा है। ये जो किनारे किनारे गंदगी थी सब ठीक हो गई है इसकी। और ये प्लास्टिक वाला मैं आपको दिखाती हूँ, काफ़ी हद तक साफ हो गया है। पहले कितना गंदा दिखता था, यहाँ किनारे किनारे एकदम से पीला पीला सा हो रहा था इस छन्नी में। इस तरीके से आप देख सकते हो काफ़ी साफ हो गया है ये प्लास्टिक वाला छन्नी। और ये जो विनेगर का पानी है, आप ये विनेगर का पानी फेंके ना, इसे सिंक एरिया आप साफ करें, उससे सिंक आपका अच्छे से चमक जाएगा, क्योंकि इसमें बेकिंग सोडा और विनेगर है, तो इसको डालने से ही वो अच्छे से रगड़ दें और वो सिंक एरिया अच्छे से साफ हो जाएगा। फिर लीजिए फ्रेंड, पहले तीनों छन्नियाँ कितनी गंदी थी, फिर मैंने इसको गैस से साफ किया, जला के अच्छे से इसको जला के गैस से साफ किया, ये भी अच्छे से साफ हो गई है। और मैंने इसको बेकिंग सोडा और विनेगर से साफ किया और ये भी दोनों अच्छे से साफ हो गई हैं। तो ये मैं दो तरीके आपके संग शेयर किया है, आपको जो अच्छा लगे आप वो अपना सकते हो और पुरानी छन्नी को नए जैसा फिर से बना सकते हो। ये छोटी छोटी टिप्स बहुत काम की होती हैं। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड के संग शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
Thank you. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।